जय गणेश नमस्कार मैं जोतिश आचारियम वास्ति विशारत नैनेश श्री आपका स्वागत करता हूँ आपके अपने फ्यूचर गुरु चैनल पर आप हमारी चैनल पर दी नए हो तो जल से जल हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा बहुत सी रोचक बाते आपको हम जानकारी रूप में देंगे आज विशेशताम जानने वाले हैं कि अपने गणेश प्रगवान की आपको अंग के बारे में क्योंकि गणेश शीच की सुंड से लेके काम तक हर एक उनके जो आवयव है, अंग है, वो आपको कुछ न कुछ जानकारी देते हैं, कुछ न कुछ सीख देते हैं, जिनको सीखने से निशेंति आपको आनन्द और लाब जरूर रात होगा. सबसे पहले आती है गनेशी की सूंड, गनेशी की सूंड जितनी लंबी होती है, हिल्टी रहती है, इसका मतलब है व्यक्ति के विचार, व्यक्ति की बुद्धिमत्ता, उस तरह से विचार बड़े होने चाहिए, हमेशा सतर्क रहना चाहिए, जो भी व्यक्ति अपने मन को सतर अपने विचारों को सतर्ख रखता है, अपने आजवाजू की वातावन को अच्छी तरह से भाप लेता है, वो जीवन में हमेशा सदेवयश्वी होता है, उसके जीवन में हर प्रकार की सम्रद्धी उसको मिलती है, इसी के साथ यदि जो व्यक्ति अपने शक्त्रों के विजय पाना चाहता है, वो दाई सून के गणिशी की पूजा करें, और जो विक्ति अपने जीवन में सुख सम्रद्धी और आनंद चाहता है, वो बाई तरफ की सून की गणिशी की पूजा करने से निश्चिन तिलाब होगा, गणिशी के लंबो उदर होने का मतलब है, जो आप बाजू में, आजू में हर चीज समझते हो, जानते हो, और कोई भी बात यदि आपके साथ कोई करें, उस बात को अच्छी तरह से हजम करना जरूरी है, उस बात को अच्छी तरह से समझना जरूरी है, उसके पश्चाज जो व्यक्ति निर्णे लेता है ना, उस व्यक्ति को समस्ति संसार का लाब होता है संसार एक जीवन का लाब होता है अगर कोई व्यक्ति कोई बात सुनता है उसको हजम नहीं कर पाए और उसी तरह से उसके विचार नेगेटिव हो जाते है उसके जीवन के लाब नहीं होते उसके मन में अहंकार उत्वत्व हो जाता है, जिस वजे से आपको पीड़ा हो सकती है, इसलिए श्री गनेज जी का लंब उदर साक्षा सम्रिद्धि का प्रतीक है, उसी तरह से हमें भी अपने विचारों को बढ़ा करना चाहिए, जो भी चीज हम समझते हैं, उस तरह से हमको पूरी तरह से समझ कर उसके उपन रिणे लेना चाहिए, ये मार्दशन हमारे श्री गनेजी के लंब उदर से हमें मिलता है, श्री गनेजी को गजे करन भी कहा जाता है, उनके कान लंबे होते हैं, विशेश तहा मानस शास्त्र में लोगों को कहा जाता है, जो एक हमारे जो जरूर है, समझता जरूर है, पर विवेक से अपने बुद्धी से निर्णाय लेता है, कि उसके जीवन में उसको उस तरह से आगी कैसे करना है, यदि आप किसी की बाते समझ के, कुछ छोटे विचारों से निर्णाय लेते हैं, तो आपके जीवन में कश्ट पीणाय बढ़ सक इसके लंब करन जो गनेज जी के है, हमें ये सूचित करते हैं, कि हमें सबकी बाते तो सुननी चाहिए, पर करना अपने विवेक से चाहिए, उसी के साथ शी गनेज जी को वंदन करिएगा, और उनके गजकरन जो है, उससे यही सीख रखिएगा, सुनो सबकी और करो मनकी, गणेशी के हाथ में अपने मोदक देखा होगा, ये मोदक गणेशी को बहुत प्रियमाना जाता है, इस मोदक को साक्षात ब्रह्म शक्ति का रूप मानते हैं, अपने कई बाद देखा होगा, जो मोदक बनता है, उसमें कुछ मसाले डाले जाते हैं, कुछ चीजे रखे जाती है साक्षात मोदक अपने ब्रह्म शक्ति की कारत होता है जैसे कि माया से मोहित व्यक्ति उसके अंदर के ब्रह्म को नहीं जानता उसी तरह मोदक खाने के पश्चात और प्रशाद की रुप में गरहन करने के पश्चात आपके अंदर की माया निकल के ब्रह्म शक्ति को जागर करने को आपको अनुभूटी होगी इसलिए मोदक का संपुन लाप आप ज़रूर ले सकते हैं और विशिश 21 मोदक का नेफिद यदि आप गणेशी को चड़ाते हैं तो आपको निश्रिन तिलाप होगा आपने गणेशी की हातों में अंकुष और पाश देखा होगा जलता आती हैं मन में विचार आते हैं जिस वजह से अपने मन को अस्थीर कर लेते हो अपने टार्गेट को नहीं अचीव कर पाते तो श्री गणेशी के अंकुष से आप ये समाहित कर सकते हो ये सूच सकते हो कि वैसा ही अंकुष आपको अपने मन पे रखना है और अपने टारगेट को अचीव करना है, और विशिस्ता जो पाश होता है, वो पाश बहुत जरूरी है, जब हमारा मन भटकता है, अपने मन में विचार भटकते रहते हैं, जो वो पाश होता है, उसको कंट्रोल में लेके आता है, इसलिए यह अंकुष और पाश, भगवान जी के हस्त म उन्होंने ग्रहन की है, जो वेक्ति गनेशी की पूजा करता है, उसको अपने मन पे अंकुष करने के लिए कहीं और भटकना नहीं पड़ता, गनेशी की पूजा से उसको ये अंकुष का जरूर लाब कुता है, गनेशी का एक दंत तूटा हुआ है, आपने देखा होगा, उन उसी दंत के साथ उन्होंने महाभारत का लेख लिख दाना था, तो उन्होंने यही कहा है, कि मैं एक दंत से महाभारत का लेख लिख सकता हूँ, उसी तरह से जो आपके पास positivity है, जो आपके पास available है, उन्हीं चीजों का आपको अपने कारे को आगे बढ़ाने में से हमें सीख मिलती है, गणेशी की वरमुद्रा का विशेश आवाहन होता है, जब वो अपने हाथ से आपको आशीश देते हैं, आपने देखा होगा श्री गणेशी अपने हाथ से आशीश देते हैं, आपके जीवन का कल्यान करने के लिए, आपके अंदर अच्छे गुणो का संचार होने के लिए उनका आशिष आपके बना रहता है और गणेची के मुख मंदल पर सदय वह एक हाओ से होता है उनके चेहरे पर ऐसा तेज होता है उस तेज से आपके अंदर व्ज तम सत्व घुण है उनके उपर आप अपना कंट्रोल ले को उनके मुख मंदल के दर्शन से ही आपके मन में जितनी भी विचलिता है जितनी भी स्ट्रेस है उस सब दूर हो जाते हैं साक्षात गणेशी के सरव अंग से साक्षात गणेशी के सम्मधिज जानकारी दी है जब वो 21 मोदक का नेवित गनेश जी को चढ़ाओगे ना उसके परश्चा 6 मोदक अपने घर पे रखिएगा और 15 मोदक को बच्चों में आने वाले आधेंतुग जो महमान होते हैं उनमें जरूर बाटिएगा आपको विशेश लाप होगा इससे आपका निशिन तिलाप होगा आपको जो मैंने जानकारी बताई है वो अपने तक से मितमत रखेगा अपने मित्र जन को अपने परिवार जन को जरूर शेर करें जिससे उनको भी इस प्रकार की नॉलेज हो और उनसे भी रणीज जी का अशिरवाद उनको प्राप्त हो और विशेशता हमारा चैनल जरू सब्सक्राइब करिएगा ऐसे रुचक जानकारिया हम आप तक पहुंचाते रहेंगे नमस्कार